नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल शास्त्री स्वागत करता हूँ आपका। दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे नीच के सूर्य के ऊपर। क्या इफेक्ट होंगे अगर सूर्य नीच के हैं या नकारात्मक फल आपको किस तरह के देखने को मिलेंगे। बहुत सरल तरीके से कम शब्दों को, कम शब्दों में अपने ज्योतिष सिखाने की श्रृंखला को जारी रखते हैं। दोस्तों, पहले मैं आपको कुछ सूर्य के बारे में महत्वपूर्ण या हम कह सकते हैं बेसिक चीजें बताने जा रहा हूँ ताकि आपको ये video और सरल तरीके से समझ में आ जाए। सबसे पहले ये video बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि kundli के अंदर सूर्य को ग्रहों में राजा माना गया है। तो सूर्य का खराब होना या सूर्य का अच्छा होना kundli के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत जरूरी है। तो ये video ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले मैं बता दूँ कि सूर्य किस चीज के कारक है। तो सूर्य को आप समझिए, सूर्य पिता के कारक है। ग्रहों में राजा माने जाते हैं तो राजा जैसी जिंदगी के कारक हैं या राजा के कारक मान लीजिए। गवर्नमेंट नौकरी, गवर्नमेंट महकमा या गवर्नमेंट रिलेटेड कोई भी काम सूर्य उसके कारक है। स्वाभिमान के कारक हैं और इसी के विपरीत सूर्य खराब हो जाए तो, तो ईगो को भी दर्शाते हैं। मान सम्मान के कारक हैं, पद प्रतिष्ठा के कारक हैं, प्रमोशन के कारक हैं। कॉन्फिडेंस, जो चंद्रमा होते हैं वो आपके मन के कारक हैं, इसलिए चंद्रमा भी कॉन्फिडेंस के कारक होते हैं। और सूर्य जो है वो आपकी आत्मा के कारक हैं, तो आत्मा के कारक कहीं ना कहीं ये भी कॉन्फिडेंस से जुड़ा होता है। विलिंगनेस, तो जब सूर्य खराब हो जाता है तो एक कॉन्फिडेंस की कमी आती है, अंदर से एक विलिंगनेस नहीं होती, कंफ्यूजन और घबराहट बना के रखता है। और अगर मेडिकल astrology की बात करें तो आपकी आई, सिर दर्द, कमर दर्द, heart related issues, vitamin D की कमी, ये सब प्रॉब्लम होती है। तो कहने की बात यह है कि सूर्य अगर खराब होगा तो पिता के साथ मतभेद होना, पिता का पूर्ण रूप से लाभ नहीं मिल पाना, राजा जैसी जिंदगी नहीं होती व्यक्ति की, प्रमोशंस या किसी भी चीज को लेके परेशानी होती है, जिंदगी संघर्ष में रहता है व्यक्ति का, किसी भी चीज को पाने में बहुत डिफिकल्टीज होती है। गवर्नमेंट नौकरी में दिक्कत होती है अगर स्टूडेंट है तो, या फिर किसी कारण एक परसेंट कोई व्यक्ति गवर्नमेंट नौकरी ले भी लेता है तो उसको उसमें बहुत परेशानी होती है। वैसे देखा गया है सूर्य अगर नीच का है तो गवर्नमेंट नौकरी थोड़ी मुश्किल ही होती है। खराब है तो ईगो, अच्छा है तो स्वाभिमान के कारक। तो ईगो भी ऐसे व्यक्ति में बहुत ज्यादा हो जाती है, छोटी छोटी सी बातों में परेशान हो जाना और गुस्सा हो जाना, इस तरह की चीजें देखने को मिली है। और, और मेडिकल astrology की बात करें तो आइज से रिलेटेड दिक्कत, सिर दर्द, कमर दर्द, हार्ट, कोलेस्ट्रॉल, विटामिन डी की कमी, ये सब परेशानी देखने को मिली है। अब हम बात करते हैं कि कब कैसे पता करें सूर्य नीच का है। तो देखिए, कहीं पर भी सात लिखा हो, कहीं पर भी kundli के बारहवें भाव में सात नंबर हो, सात नंबर का मतलब तुला राशि, लिब्रा, इंग्लिश में बोलते हैं लिब्रा। इसमें अगर सूर्य है सात नंबर में तो यहां पे सूर्य नीच के कहलाए जाएँगे। और दस डिग्री तक, दस डिग्री तक वो पूर्ण रूप से नीच के माने जाएँगे। हालाँकि कहीं पर भी सात लिखा है, सूर्य उसमें हो तो नीच के ही माने जाएँगे, पर अपना खराब फल देंगे दस डिग्री तक। इसके ऊपर वो आप कह सकते हैं अपना नकारात्मक फल देने में खत्म, नकारात्मक फल में कमी कर देंगे या ना के समान देंगे, पर पूर्ण रूप से दस डिग्री तक ही सूर्य नीच के माने जाएँगे।
अब कहीं पर भी सात लिखा हो, सूर्य हो और शुक्र वहाँ पे आके बैठ जाए, जैसे यहाँ पे सूर्य है, यहाँ पे शुक्र आके बैठ जाए, या कहीं पे भी सूर्य है, शुक्र वहाँ पे बैठ जाए, जैसे या फिर शुक्र सातवीं दृष्टि देख ले, अगर सूर्य यहाँ पे है, शुक्र यहाँ पे, शुक्र शुक्र ने अपनी दृष्टि दी, अपने सातवीं अपनी दृष्टि दी, उसके विपरीत जो कि सातवां भाव पड़ रहा है, तो जहाँ पे सूर्य बैठे हैं तो ये नीच भंग माना जाएगा, यानी शुक्र अपनी दृष्टि से संबंध बना ले या फिर शुक्र खुद आके बैठ जाए तो सूर्य का नीच भंग माना जाएगा, सूर्य खराब फल बिल्कुल नहीं देगा। अब आगे चलते हैं दोस्तों, देखिए अगर लगन में सूर्य आके बैठ जाए, पहला आपके स्वास्थ्य का है, तो यहाँ पे स्वास्थ्य को लेकर इश्यूज बना देंगे। इगोस्टिक होगा जातक, कॉन्फिडेंस की कमी होगी, सिर दर्द, कमर दर्द, हार्ट से रिलेटेड ये सब चीज इशू उसको बढ़ती हुई उम्र में देखने को मिलेंगे। हालाँकि जो मैंने बताया जो कॉमनली जिस चीज के सूर्य कारक है उससे रिलेटेड तो रिजल्ट मिलेंगे मिलेंगे, पर भाव से रिलेटेड भी कुछ अलग चीजें जो देखने को मिलेगी वो मैं आपको बताने जा रहा हूं। दूसरे भाव में सूर्य का मतलब ये है कुटुंब का, और सूर्य पिता है तो पिता के साथ मतभेद बना के रखेगा। सोना जातक पहन ले या सोना या तो पहनेगा नहीं, उसका मन नहीं करेगा, या सोना खो जाना या फिर चुरा लेना, इस तरह की चीजें देखने को मिलेगी। कुटुंब के साथ मतभेद बना के रखेगा। वाणी में टोट होगा, अपनी वाणी से काम बिगाड़ लेने वाला होगा। सूर्य तीसरे भाव में है तो पराक्रम की कमी करेगा या पराक्रम सही डायरेक्शन में ना होना, इस तरह की चीजें देखी जाती है। पिता के साथ साथ छोटे भाई के साथ भी मतभेद होगा। चौथा भाव मान सम्मान का होता है, पद प्रतिष्ठा भौतिक सुख का होता है, आपके हार्ट को भी रिप्रेजेंट करता है मेडिकल astrology की तरफ से। देखिए चौथा भाव भी हार्ट से रिलेटेड दिखाता है और सूर्य भी आपके कोलेस्ट्रॉल हार्ट के कारक है। तो यहाँ पे अगर सूर्य नीच के हो जाए तो कहीं ना कहीं हार्ट से रिलेटेड इश्यूज जरूर देखे गए हैं, कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाना, इस तरह से संबंधित इश्यूज। हालाँकि अगर शुक्र अच्छे हैं kundli के अंदर, चौथे भाव के स्वामी को भी देखना चाहे पड़ेगा, तो फिर नकारात्मक, फिर इतनी दिक्कत की बात नहीं होगी। पाँचवें भाव में सूर्य अगर है और सूर्य चौथे भाव में बैठने के बाद पैतृक संपत्ति में भी दिक्कत करता है, साथ ही साथ माता पिता के साथ क्लेश और भौतिक सुखों में कमी करता है। पाँचवें भाव में सूर्य, सूर्य गुरु और मंगल ये पुत्र कारक ग्रह है। सूर्य का नीच का होना संतान संबंधित इश्यूज, खासतौर से पुत्र से रिलेटेड इश्यूज पाँचवें भाव में सूर्य कर देते हैं अगर नीच के हों, और लाभ में भी जातक के इश्यूज आते रहते हैं। छठे भाव में अगर सूर्य है तो यहाँ पे जातक को अपनी नौकरी में परेशानी करते हैं, साथ ही साथ जातक को मेडिकल astrology की बात करूँ तो पेट, पेट से रिलेटेड इश्यूज, कमर में दर्द, आँखों से रिलेटेड परेशानी और साथ ही साथ संघर्ष को सूर्य यहाँ पे दर्शाते हैं। सप्तम भाव में अगर सूर्य बैठ जाए, ईगो के कारक है, और नीच के होके बैठ जाए तो वैवाहिक जीवन में मतभेद करेंगे, ईगो की वजह से तनाव बना रहेगा। और शुक्र की अगर कंडीशन ठीक नहीं है, माफ कीजिए सप्तमेश की अगर कंडीशन ठीक नहीं हो, त्रिक भाव में अगर चले गए हालांकि अगर सूर्य सप्तम भाव पे नीच के हो रहे हैं तो वो शुक्र ही होंगे, तो वो अगर त्रिक भाव में या नीच के हो गए या उनकी भी खराब स्थिति है या किसी पाप ग्रह से दृष्ट है तो यहाँ पे वैवाहिक जीवन को सूर्य तोड़ने का भी काम करेंगे। अष्टम भाव में सूर्य है तो हर कामों में बाधा देंगे, एक बार झूठा आरोप जातक पे जरूर लगेगा। उस पिताजी की भी सेहत में थोड़ा इशू जरूर बना के रखेंगे सूर्य। यहाँ सूर्य नवम भाव में व्यक्ति भाग्यहीन होता है, मतलब भाग्य का पूर्ण रूप से साथ नहीं मिलेगा, पिता के साथ मतभेद, पैतृक संपत्ति को ना बढ़ाने वाला, और भगवान में ऐसे जातक का ज्यादा बिलीव नहीं होता, ज्यादा विश्वास नहीं करते हैं। दसवें भाव में सूर्य है तो रोजगार को बिगाड़ेंगे, समाज में जो मान सम्मान मिलना चाहिए, जो पद प्रतिष्ठा मिलनी चाहिए, उसमें सूर्य यहाँ पे कमी कर देंगे। सूर्य अगर ग्यारहवें भाव में है तो क्या है ग्यारहवां भाव? लाभ का, बड़े भाई बहनों का। और सूर्य क्या है? सूर्य मान सम्मान है, पिता है, एक एक एक, एक प्रमोशन के कारक है, एक मान सम्मान। तो यहाँ पे जो लाभ मिलना चाहिए बिजनेस में, या जो प्रमोशन मिलना चाहिए, या फिर जो मान सम्मान मिलना चाहिए, वो सूर्य यहाँ पे कमी कर देंगे, लाभ में भी कमी कर देंगे, और पिता के साथ भी मतभेद बना के रखेंगे, बड़े भाई बहनों के साथ भी मतभेद जरूर सूर्य बना के रखेंगे। अष्टम भाव में अगर माफ कीजिए बारहवें भाव में अगर सूर्य अगर पहुंच गए तो क्या दर्शाएंगे? बारहवां भाव क्या? हानि। हानि किसकी हुई? तो इन सब चीजों की। सूर्य बारहवें भाव में बैठ के कॉन्फिडेंस कम करेंगे, साथ ही साथ व्यक्ति के मेडिकल चीजों पे खर्चा बहुत होगा, खास तौर से इस तरह की चीजें देखने को मिलेगी, सिर दर्द, कमर दर्द, हार्ट को लेके इश्यूज, आईज, विटामिन डी की कमी, बार बार बीमार होना, इस तरह की चीजें देखने को मिलेगी। पिता के साथ मतभेद या पिता का पूर्ण रूप से लाभ नहीं, कॉन्फिडेंस की कमी, नींद में दिक्कत, इस तरह की चीजें यहाँ पे सूर्य कर देंगे अष्ट बारहवें भाव में बैठ के। नींद में भी दिक्कत यहाँ पे सूर्य जरूर करेंगे। आंख, आंखों को लेके भी यहाँ पे जरूर प्रॉब्लम देखी गई है। बारहवें भाव के स्वामी की भी कंडीशन देखने को मिलेगी। अगर शुक्र भी खराब है तो आंखों से लेके इश्यूज जरूर देखने को मिल सकते हैं आपको। तो दोस्तों बहुत ही सरल तरीके से कम शब्दों में मैंने बताने की कोशिश करी नीच के सूर्य के फैक्ट। अगर आपको video अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।